इस्तिफा देना चाहिए भारतिये समाच को ग्रिह मंत्री को इस्तिफा देना चाहिए हम भारतिये लोगों के बीच में ज़ीक कामिला कर्के लाइब, देश और समधिधान के खिलाफ अन्याय पर बाड करानी चाहिए में उस्तिफा देना चाहिए ग्रह मंद्री को इस्तिफा देना चाहिए। मैं पर रोक लगानी चाहिए। वनेस्टी एक बूल ठीखे लोग ऑग तबहा था था उब खायर था Sabbath नमस्कार पुलिटेन में आपका स्वागत है मुंबई में किन-किन योगों पर बंबलास होने वाला है इसमें कौन-कौन शामिल है और सुरक्षा पलोने राजे के बचाओ के लिए क्या-क्या एक्शन लिया है इसके बारे में हमें अब तक जो खबर मिली है उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं खबर मिली है कि पाल घर में इस सिलसले में कुछ लोगों को अरेस्ट किया गया है सूचना है कि आतंगवादियों का लीडर पुलिस के हाथ चड़ गया है ग्रह मंत्री के लोगों का कहना है कि राजे में फैल रही आतंगवादियों के खिलाफ उनकी पकड़ मजबूत होती जा रहे है ग्रह मंत्री का कहना है कि सभी आतंगवादी जल्दी पकड़े जाएंगे मंत्री जी का कहना है कि राजे में अलग-अलग जगों पर बंबलास्ट करने वाले आतंगवादियों को पुलिस भूटने में जुटी हुई है वही दूसरी ओर साइबर सेल का कहना है कि मुंबई में प्राइबिट सेंटर से ये मेल भेजा गया है और ये सच है ये जोट ये पता नहीं उस दिनों से ऐसी गलत आफवा फैलने की वज़े से पोलिस प्रशासन और पप्लिक के बीच में डर पैदा हो गया है हो सकता है ये दूसरा मेल भी आफवा फैलाने के लिए भेजा गया फिर भी दूसरे राज्यों में जो बंब ब्लास्ट हुए हैं उनको मत्दे नजर रखते हुए इस मेल के खिलाफ एक्शन लेना बहुत जरूरी है इस तरीके के जो मेल मिले हैं उनको मत्दे नजर रखते हुए इन जगों की सुरक्षा टाइट कर दी गई है पुलिस आयूत का कहना है कि कभी-कभी स्टुडेंट भी इस तरीके की हरकते करते हैं और इस तरीके के अफवा से पुलिस का टाइम बरबाद होता है इसलिए कई बार ऐसे केसों को नजर अंदाज करना पड़ता है लेकिन फिलहाल पुलिस डिपार्टमेंट का कहना है कि मुंबई में अलग-अलग जगों पर बंबलास्ट होगा ऐसा जो मेल मिला है उसको लेकर हम चुप-चाप नहीं बैठ सकते हैं ऐसी परिस्तिती में ग्रह मंत्री ने सबको एक चुटो कर एक्शन लेने की बात कही है हुआ है झाल झाल हुआ हुआ है! हौँ अब अब है हां कौन बोल रहे है हां ठीक है ठीक हम पोच गया है मैं बात में बात करता हूं मैंने काना आई बात करता हूं ओके, ओके. सर, मुंबई में होने वाले बंबिसफोटों के बारे में आपको क्या जानकारी मिली है? जो मेल मिले हैं, वो सही है या गलत? सर, बिसफोट के बारे में आपको जो खबर मिली है, वो कहां से मिली है? इस केस की जो तहकीकात कर रहे हैं, उनका नाम है मुहम्मद इकबाल, जो अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं आप रिपोर्टर लोग भी बड़े अच्छे से काम कर रहे हैं सर, पिछले कुछ दिनों से लोग डर के साय में जी रहे हैं और उनके साथ अन्याई भी हो रहा है, इसके पीछे आतंकवादियों का हाथ है, इसके बावजूद भी आप एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं। मैं कहे रहा हूँ ना, इस केस की तहकीकात मुहम्मद इकबाल कर रहे हैं, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता है। राज्य के लोग जो डर के साए में जी रहे हैं, सब कुछ पुलिस के हाथों पे छोड़ करके, सारे दल एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। हाथसे को काबू करने के बज़ाए सब आपस में लड़ रहे हैं। इसके बावजूद भी आप अपने परिवार से लिए के… दोस्तो, मेरी बात सुनो, तुम किस चैनल की वज़े से मुझे उक्सा रहे हो। हाँ, कुस दिनों में तुम्हारी उम्र भी बढ़ जाएगी। मैं भी एक इंसान हूँ। साथ मैं पती हूँ, वही फर्ज निमाने आया हूँ। शादी के 10 साल बाद, आज मेरा एक बच्चा होने वाला है। इस समय पती और बाप का फर्ज निमाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। जो अपने परिवार को चला सकता है, वही इंसान देश को चला सकता है। सर, आप भी मंत्री बनने से पहले एक आम आदमी ही थे। घर परिवार के साथ आप देश की भी रक्षा करेंगे, लेकिन फिर भी मेरे लिए ये सब सवाल करना बहुत ज़रूरी है। हाँ, ठीक है, ठीक है। यहाँ डरने की जरुवत नहीं है। जो भी केस मुहम्मद इकबाल ने लिया है, उसे पूरा किये वेगर कभी नहीं छोड़ता है। आप लोगों के लिए कोई नई खबर नहीं है, आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि हम हारेंगे नहीं। आप कॉपरेट कीजिए। यह मेरे सवाल का जवाब नहीं है। अभी किस्थिती में आतंगवादियों पर रोक लगाने के लिए और लोगों के दिलों से डर निकालने के लिए आपने क्या किया है। सुनो, हमारा यह देश भगवान का देश है, गाट्स ओन कंट्री। इसलिए, यहाँ पर पहला सवाल जो होता है, उसका जवाब देने के लिए। अरे, खुद साक्षात भगवान आते हैं। आज की ताजा खबर मुंबई में तीवरता से बढ़ते हुए आतंग को रोकने के लिए इस केस को स्पेशल ओफिसर मुहमद इकबाल को सौंपा गया है। मुहमद इकबाल इस केस के नए आफिसर होंगे, जो हर हाल में इस केस को सौंप करके रहेंगे, ऐसा मंतरी जी का मानना है। करके रहेंगे, जो खेशए बीज जया हुए कर को मुहमद इस के रहेंगे है। जो ये इस को मुहमद इस प्रप्षेशिक रहेंगे, जो इस आफिसे का रहेंगे, जो चलाओे हाई अच्चू कहां जा रहे हो पापा को लेकर डॉक्टर अंकल से मिलने जा रहे हूं क्यों क्या हुआ बताऊना अच्चू बताऊना कोई सर्प्राइज है नहीं बेटी ये डॉक्टर अंकल को एक तोफा देना चाहिए यह देखो ट्रॉइंग भी है यह डॉक्टर अंकल के लिए जर्ण मुझे भी दिखाओ ना सिर्फ ट्रॉइंग ही नहीं गाना भी लिखाए ऐसी बात है क्या गाउना जर्ण आकर सुनाओ मुझे भी तो सुनना है बाद में सुनाओंगी तेक्स दीदी टीके सुनाओ मुझे बाद मुझे बाद मुझे बाद मुझे लिए क्यातर प्रवार सुनाओ के अमट में सुनाओास मुझे जए हम खरॉना भी लिए स्वनाओ हुः… किया है दोक्टर कुछ नहीं दर्द काम करने के लिए इस्ट्रिप दे रहा हूं शिस्टर जरा बालकुपाल सर पुलाओ ना किया किया सर्थ अरे अच्चु तुम डॉक्टर अंकल से मिलना हैं डॉक्टर अंकल अभी बिजी हैं बैटी हम रूम पर चलते हैं डॉक्टर अंकल वहीं आ जाएंगे कि इसको डॉक्टर अंकल को एक तौफा देना है इसका सर्प्राइज गिफ्ट है लाओ मुझे दो मैं दे दूँगी नाई चलो बेटी हम चलते हैं चलो यह लड़की कौन है अरे आपनी जानती यह हमारे सर की बेटी है वह कॉलेज में प्रफेसर थे चार महीने पहले उनका एक्सरेंट हो गया था अपनी फैमिली को खो चुके है यह इनकी बेटी है अच्चु अच्चु उस हादसे में बस यह दो लोगी बच पाए साहब चल नहीं पाते हैं पर उनकी पेटी एक्दम ठीक ठाक है अपने पिता को संभालना खाना खिलाना दवा पिलाना सब अच्चु ही करती है बहुत ही प्यारी बच्ची है कि अच्चु है कि अच्चु है कि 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 इनसान इतना दर से तडप रहा है और आप उसकी पल्स चेक कर रहे हो उन्हें उठाव जल्दी और लेवरूप ले जाओ सर ये एक मंदरी की बीबी है डॉक्टर ये तुम्हारे लिए नॉर्मल होगा लेकिन हम लोगे के लिए पहली बार है आप समझ गया ना आप जरा डॉक्टर बाल गुपाल सर को बलाईए ना अरे किसी को तो बुलाने दो इलाज तो शुरू करो आप पहले बाल गुपाल जी को बुलाईए डॉक्टर बाल को बुलाने में कोई फायदा नहीं है जब उनका काम खतम हो जाएगा वो सामने सो फोन करेंगे आप लोग डरी मत हां अरे काम खतम हो जाएगा तब वो फोन क करेंगे डॉक्टर है या भगवान हाँ एक बार कोशिश तो कीजिए कि आप अब हुआ है कि अब हुआ है कि अ यस डॉक्टर बाल बोपाल है सर मंत्री जी की बीवी को लेबर पेन हो रहा है उनको लेबर वोर्ड में शिप्ट करने के लिए जित करें बिना दर्थ के कोई डिलिवरी हुई हो ऐसा कोई इतिहास नहीं है चाहे वो मंत्री की बीवी हो या किसी और की उस डर्थ के पीछे एक सुप का अनुभव है ये बात ओ लोग नहीं जानते फुड़ी दिर वेट करो फोल्ड फॉर्ड फॉर्द मूवमें तिल यू डिलिवर हलो ठीक है आगे बताइए इस दुनिया में उस मा के दर्थ को सम्मान देने में हम लोग आज भी पिछड़े हुए हैं समझे त्यान बढ़ गया है क्या और वैसे भी हमारे इस काम की कहा कदर होती है चलो रख्टव डॉक्टर येस मंत्री जी की बीवी को लेबर पेंग शुरू हो गया है तो और एक आदमी जादा होने वाला है ठीक है हजार वार्ड में एक लेबर रूम डालने का मेरा सपना है लेकिन समय पर हजार बच्चे हजारों का रोना धोना हजारों दिलों का बहलना उस पल का सुख कैसा लगेगा एक्सक्यूज मी मैंने क्यों गैनेकोलोजिकल स्पेशालिस्ट का कूर्स किया यह तुम जानती हो ना यह काम करने से जो मन को शांती मिलती है वो शांती मुझे किसी और काम में नहीं मिलती है एक नौजात बच्चा मेरे हाथों से भगवान के रूप में जन्न लेता है उन्हें लाने के ओकी डॉक्तर सर सबात हो गई लेबर रूम में ले जाने के लिए कहा है चलिए क्विक फास्ट झाल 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 और बता इन में से मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है, और नहीं बताना है, तो जा यहां से, और तू क्या सोचताएगी तेरी बातों से, मैं अपना मकसद बदल दूँगा, यह मैं जानता हूँ, लेकिन इन बच्चों को बचाये रखने के लिए इने एक दवा देना बहुत जान बचानी है, तो मेरा बाहर जाना बहुत ज़रूर है, वरना यह मर जाएंगे. तो मरने देना, जब यह मरने ही वाले हैं, तो इनकी जिन्दगे क्यों बचाना चाहता है? डॉक्टर, यह बता दे कि इसमें से मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है, उसके बाद तू दो बच्चों को आराम से लेके चला जा, नहीं तो, तुम्हारी ज़रूरत पूरी करने के लिए बच्चों का जिन्दा रहना ज़रूरी है, अगर इने कुछ हो गया तो बाहर सभी ल ज़रूरी है, इजाज़त दीजिए, प्लीज, तू जा सकता है, लेकिन अगर तू ने बाहर जाके पुलीस को बताने की कोशिश कीना, तो मुश्किल में पढ़ जाएगा, और इस हॉस्पिटल में कई सारे लोग हैं, जो सब तबाह कर देंगे, इसलिए होश्यारी मत करना, है, अगर तू यहां लोटके नहीं आए, तो फिर दुबारा लोटके यहां तुझे आना ही नहीं पड़ेगा, इस हॉस्पिटल के अंदर ही सब दफन होके रह जाएंगे, तेरे पास सिर्फ पंद्रा मिनट है, अगर तूने होश्यारी की, तो समझ लेना, सिर्फ पंद्रा मिनट का वक्त है, अगर इन पंद्रा मिनट के अंदर कुछ नहीं कर पाया, तो सिर्फ उन तीन बच्चों की जान ही नहीं, बल्कि पूरा अस्पताल खत्र में पड़ जाएगा, और यहां के लोगों को पता चल जाएगा, तो हंगामा हो जाएगा, किसी को पताए बिना, और कोई दुरघट ना खटे बिना, मैं कैसे और किस तरह सबको बचाऊंगा, यह सब क्या है डॉक्टर, मंत्री जी की बीबी को आपने घंटे से अंदर ही छोड़ दिया है, उनकी कोई खबर तक नहीं है, और आप खूम रहे हैं, अरे डॉक्टर साथ कुछ तो जवाब दीजिए, इस अस्पताल में मुझसे मिलने कई लोग आते हैं, सभी से मिलता फिरू क्या, यह क्या हो रहा है, कोई ठीक से जवाब नहीं दे रहा, सब अपने अपने काम में बिजी है, मेरे बेटे की स्थिती और उसके पोस्ट के हिसाब से हम किसी बड़े हॉस्पिटल में जा सकते थ पर सिर्फ आपकी वज़े से हम लोग यहाँ पर आये हैं, देखे माजी माजी, आपके बेटे को कुछ नहीं होगा, आपके बेटे का सही लाज चल रहा है, मैं बोल रहा हूँ ना, चिंता मत किजिए, ओके? बुटा- थोजाए, पर आपके का स्वब रहा है, जर मत किजिए माज के ौमाती, घच रहा हो जा यहाँ है हेलो वैसे आज कौन सा दिन है याद है नापको आप काम में बिजी होंगे इसलिए मैंने सुचा मैं ही आपको याद दिला देती हूँ क्या बात है कुछ कह नहीं रहे आज 6 दिसमबर है आज हमारी शादे की सालगिरा है आज शाम को आते वक्त कुछ सामान लाना है चल दी आएगा मैं इंतिसार करूंगी हुँ हु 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 जब सुर्ण हो फसे सब्सक्तराओ की जया है बीन दयाल सुनलो मेरी पुकार दुख के बादल खेरे दुख के बादल खेरे नईया भीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कश्ट है निटता भगत को दर्शन देड़ो दुख के बादल खेरे नईया भीच भावर इसे तुम थाम लो कर दो पापियो कातू अब तो नाश कर गीता में कहे बचनों को साध्य कर कौरब के शर यंत्र से तूने द्रापद के तौल आज बचाए सुन ले स्वामी तू तू ही मेरा भगवान है तेरे बीना कुछ भी अब तू ना संभ है दुख के बादल खेरे दुख के बादल खेरे नईया भीच भावर इसे तुम थाम लो क्बेश दू है कि कि दो दो नहीं दो जब सकते हैं तुछ कि दो लुए भाई कि अप्राइब भी आपने आप पीजिए तुछ मधुर मधुर ये तेरी ये मुस्कान कैसे समझो मैं तो हूना दान मधुर मधुर ये तेरी ये मुस्कान कैसे समझो मैं तो हूना दान दिल में मेरे दर्द है क्रिष्णा भावणा में बहती हो क्रिष्णा दर्द मुझे अब तो और नहीं अब सहना है जब जब तुझको देखो दिल को धन्रक मिलती है दिल दयार सुन लो मेरी पुकार दुख के बादल खेरे दुख के बादल खेरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कश्ट है मिट का भात को दर्शन देड़ो दुख के बादल खेरे दुख के बादल खेरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो क्रिशना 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 इसे नपटनेंगे लिए कुछ लेकर आओ ओक्र, डॉक्टर अब क्या हुआ डॉक्टर आदा घंडा रुकिया मैं आभी आता हूँ डॉक्टर आप कहां जाए राउंड्स पर जाना है बहुत सारे पेशन्स आपका मिपटाने के बाद यह बाहर जा सकते हो बेवजय परिशारी मत बढ़ाओ अगर आपको तकलीफ हो रहे तो हम लोग सिप्ट हो जाते हैं हम लोग बहुत बीजी होंगे आपको एक्सपिरेंस भी नहीं है पहलो तो आप अंदर जाईए या फिर हमें सिप्ट होने का नुमती दीजिए इससे आगे कुछ मत बोलिए चाहिए आप सुने चाहिए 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 बेबी अब सिर्फ पांच मिनट बाकी है सिर्फ मैं ही नहीं इस हॉस्पिटल में तुम लोग तुम्हारे मांबाप सारे डॉक्टर्स सब एक साथ ओपर जाने वाले हैं मुझे तो मेरी जननत नजर आ रही है और मैं धीरे-धीरे करके उसके करीब पहुंच रहा हूँ और मैं जानता हूँ कि डॉक्टर आएगा ही इस कमिंग ही इस कमिंग ही इस कमिंग ओर में इस कमिंग इस घ्ट राओ लग। झाल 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 खूलो फॉन भी नहीं लग रहा है हाँ सिस्टर क्या हुआ क्या बात है इलाज हो रहा है डोक्टर अभी अंदर है ना अंदर हम कर दो दीदी दी बहुत देर हो चुगी है डॉक्टर अंकल कहा है डॉक्टर अंकल अभी बिजी है अच्चु को क्या चाहिए पर डॉक्टर अंकल कहां गए है डॉक्टर अंकल बहुत बिजी है जैसे ही फ्री होंगे उसके बाद अच्चु से मिलने आ जाएंगे कि सुभा से डॉक्टर को ढूने में लगी है डॉक्टर से मिलके उन्हें तोभा देना चाहती है एक गाना भी सुनाना चाहती है अब यह बैशारी क्या करें हर जगा ढूंडते हुए आ रही है हुए अजय को जोग्तर अंकल यह रही गुड्टर अंकल वेरी गुड्टर यह अज़ अज़ दॉड्टर अज़ा वस टेल ही मिनट बागी था दॉड्टर अंकल यह रही दॉड्टर अंकल अज़्टर यह वे आ आ कि डॉक्टर कि मौत हमारा पीछा कर रही है मैं अपना काम कर रहा हूं कि तुम अपना करो मैंने कहा था ना उसे डिफ्यूज करो सैफु दिन उसे डिफ्यूज करो हाँ सब ठीक है हाँ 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 अगर तु होस्पीटल को बचाना चाहता है ना तु तुझे मेरी बात माननी पड़ेगी जल खोड़ा होजा हाँ खाने में जहर मिलाके मुझे खत्म करने की सोच रहे तू हाँ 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 है इश्वर यह क्या है मध्यराज को डराकर लोगों में डर पैदा करने के लिए आज मुम्मय में जो होने वाला था पांच जोमों पर बंस फोट उसके बारे में थोड़ा सा डाउट है परेशानिया बढ़ती जा रही है प्रिया सब कुछ जानती है इस शहर को हम बचा सकते हैं यह तो अच्छी बात है कि वो ओफिसर मौमत इकबाल को जानती है और इस वज़े से सैफ उदिन का कम्प्रिटर इस्तमाल करके इस खबर को मैंने उन तक पहुँचाय था हलो? हलो? एक तो अब मुखके या ड्माना झाल झाल कि अल्ला के करम से काम हो गया है मंतरी को हमने उठा लिया है हम लोग अभी ठीरिस को उपर है उस मंतरी के बच्चा तेरे पास तो है ना उस बच्चे को लेकर तू पर आजा झाल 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 कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कर दे माफ तु मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुम कर मारूंगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कुछ नहीं मैं कर दो हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तुही तो थी कहा गए हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तुही तो थी याद तेरी आते है अब कैसे जिऊंगा मैं कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कर दो वेघको नहीं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो खेंग। में क्यों चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरी लूगा बदेला तेरा दुश्मन के नजरों में क्यों चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरी भूली थी तो मासूम थी तेरे बिन कैसे जियूँगा मैं कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कर दे माफ तु मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुम कर मारूंगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया कुछ नहीं मैं कर पाया तुछ को नहीं मैं कर पाया कि लुदाँ का रहा है यस मोहतम इग्पाल सुर्ड इस प्रिया बालगोपाल जब रहां प्रिया बालगोपाल से उलए जब अबने कि अग्षेक बालगोपाल कि अपे सक्षा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 सर, बच्चों को वार्ड में ले जाकर रखना है क्या? हाँ, और उनके परेट्स को ख़बर कर देना. सर, ये बच्चे, किसके हैं? ये पैचानना मुश्किल होगा, क्योंकि उन पर टैक नहीं है सर. झाल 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 संद्ध्सरे ड़्स अजार झाल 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 एहाद्स तरफ CSSis. कहाँ है, कहाँ है ओके, नेक्स रिपोर्ट सुफिया, वाइफ ऑफ साखरिया थॉमस, स्ट्रिलिंग है सेवन, नक्यूस, ये भी स्ट्रिलिंग है सर, सुनिये न, सर, ये दोनों स्ट्रिलिंग हैं, हम इने कैसे पैचानेंगे अगर डिन टेस्ट करेंगे, तो कम से कम दो देन लग जाएगे छाह ये, हम जो एमारे, इने को उे ए kolही पहने, जसाम हा सबँ़ है अजए आजम है विक क Annual पर एंसरा बहाना कर दो अई दो खरो जो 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 भाइब! सिस्टर दिनिश को भुलाओ जाओ जल्दी करो कल शाम को आते वद्ट क्या क्या हुआ मैं बताओ तुमको कुछ नहीं कुछ भी नहीं हुआ मैं तो ऐसे ही मजा कर रहा था मेरे मोबाइल के रेंज ना भी मिले तो भी बात कर लेता हूं मैं दिनिश जी डॉक्टर बालगोपल बुला रहे हैं अच्छा आता हूं जाने बन कि तुम अपना फोन निकल कर दो वह कहा ना फोन दो लीजे सर कर दो कर दो कर दो कर दो सर्फ वो कर दो कर दो कर दो कर दो सिस्चर दोनों बच्चों को यार लेकर आओ कर दो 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 यही साकरिया थॉमस के बच्ची है ओके डॉक्टर खॉबुबुबुबुबुबुबुबुबुबुबुबुुबुबु यही सकते हुआपद्टर उैसे में करे दों सकते हैं सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो हिए इस तरह इधर चुप जाता हूँ इधर चुप जाता हूँ मंतरी जी की बीबी का डिलीवरी केस सॉल महीं हो रहा है तो क्या हूआ अरे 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 एरे अरे तोन शाओट और गोगाँ ये मसोच की तूची तूची चीत किया तेरे इस कार नामे की वजे से तुझे कुछ पल में अंजाम भुगतना पड़ेगा और कुछी पलों के बाद इस अस्पताल को हम लोग बम से उड़ा देंगे यही तेरी सजा है इस अस्पताल में हमने टाइम बॉम रखा है और वो किसी भी समय फट रखता है तूने क्या सोचा डाक्टर तू मुझे दोखा देने का अब तेरी यह वजा से यहां सारे लोग मारे जाएंगे और यह एक बॉर है और यह वाल्टी हास रज़ेगा और इन सब की वजा तूने है डाक्टर सिर्फ तू अब मैं देखता हम डाक्टर तू इस हॉस्पिटल कैसे बचाएगा दबाह होने से डाक्टर साब डाक्टर साब डाक्टर साब डाक्टर साब जो इंसान अपनी खुद की मौत चाहता है उसे हम बचा नहीं सकते हम उससे बात करके ही काबूल में ले सकते हैं बम का पता लगने में या बम के भर में पताने में अगर ये पीचे हड़ गया तो कई लोगों की जान खत्र में पढ़ सकती है वो या नहीं है इस खिड़की के तरफ से वो शाद भाग चुका है झाल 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 कर दो कर दो कर दो हो खूरत NEW कर दो बो मेधन жизнь वह वह घुए वह घुए को दो कर दो रख्योजन चैनल झाल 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 झाल